तो इस तरीके के question में हमने mostly हर तरीके के टाइब बता दियें ठीक है अब कोई और भी डाउट हो तो आप लोग पर मेंट करें तो उसे पता चल जाएगा कि क्या प्राब्लम है ठीक है तो अब इसमें क्याएगा simplify करना है तो यह पहले हम लोग लास्ट वाला यह term से इसको उठाते हैं यह नीचे वाले को तो क्या हो जाएगा 1 plus 4 upon 2 पहले इसको solve कर लेते हैं तो 2 5 जा 10 तो 10 में से 1 minus करेंगे तो यहां पर आ जाएगा 9 by 2 यह 2 ऊपर चला जाएगा यह नी हमारे बात आएगा 2 3 6 हो जाएगा upon में 9 ठीक है इधर चल रहा है minus 1 by 2 और 2 से 10 को डिवाइट करेंगे तो क्या जाएगा 5 आ जाएगा काटने में असान रहता है 1 by 2 और यह 1 by 2 ना कहके इसको हम लोग 5 by 2 कह सकते है 5 और 5 और 2 और 2 ठीक है इसमें कुछ कट रहा है तो 2 से 4 1 जा 4 6 जा ठीक है यह 3 से कट है 3 3 जा 3 2 जा यहनी इधर क्या आ गया तो 1 plus 3 by 2 minus 5 by 2 ठीक है अब यह दोनों सेम है एक जैसे तो इसको हम लोग पहले solve कर लेंगे तो क्या आ जाएगा 3 में से 5 minus करेंगे नीचे वाला सेम है तो 1 plus 2 और ऊपर क्या हो जागा 3 में से 5 minus करेंगे तो यहां पर आ जाएगा माइनस 2 by 2 अब माइनस 2 by 2 काट देंगे तो कितना आ जाएगा वह न आ जाएगा यानि 1-1 इकोल कितना जाएगा जीरो तो इसका एंसर क्या आ जाएगा हमारा जीरो आ जाएगा अगर कहीं पर भी डाउट समझ में आ रहा है कुछ भी यह चीजे नहीं क्लियर हो रही है तो आप लोग उसको कमेंट करें बताएं और